आगरा के Bamrauli Katara panchayat क्षेत्र में स्थित गौ आश्रम की बदहाल स्थिति से गौवंश बेहाल हैं। गौवंशों को पीने का साफ पानी नहीं मिल रहा और खाने को चारा नहीं मिल पा रहा है। गौवंशों के लिए गौशाला एक कैद खाना बन गया है। भूख प्यास से गौवंश दम तोड़ रहे हैं। गौशाला में मृत अवस्था में पड़ी गाय के पास एक कुत्ते का वीडियो सामने आया है। तो देखिए हमारी रिपोर्ट।
आगरा फतेहाबाद मार्ग स्थित Bamrauli Katara ग्राम पंचायत क्षेत्र में स्थित गौशाला की स्थिति बदहाल है। इस दौरान गौशाला में मौजूद गौवंश भी बेहाल नजर आए। बताया गया कि गौशाला में गायों का ध्यान नहीं रखा गया। समय से चारा न मिलने के कारण गौवंश लगातार दम तोड़ रहे हैं। बुधवार को SEA NEWS की टीम आश्रय पहुंची, जहां जाकर उन्होंने देखा कि गौशाला में गौवंशों के लिए पानी तो है, लेकिन पानी में काफी गंदगी है, जिस कारण मजबूरन होकर गौवंशों को गंदा पानी पीना पड़ रहा है। दूसरी तरफ देखा कि गौवंशों के झुंड में एक गाय मृत अवस्था में पड़ी हुई थी, जिसकी देखभाल के लिए कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं था। मृत गाय के पास में श्वान घूम रहा था, जिससे साफ जाहिर होता है कि कहीं न कहीं मृत गाय को मृत गाय को श्वान नोच रहा होगा। गौशाला में संबंधित अधिकारी व कर्मचारी मौजूद नहीं थे। मामले में खंड विकास अधिकारी बमरौली अहीर देवेंद्र कुमार ने बताया कि गौशाला में गाय मृत अवस्था में पड़े होने की सूचना पर तत्कालीन ग्राम प्रधान, ग्राम पंचायत सचिव और डॉक्टर को मौके पर भेजा गया। पूरे मामले की पड़ताल कराई जाएगी।
Bamrauli Katara की गौशाला का हाल बेहाल है। अंदर की बदहाल स्थिति की वीडियो लगातार वायरल हो रही है। अंदर मृत गाय पड़ी हुई है जिसे कुत्ते नोच रहे हैं। अंदर कोई खासा इंतजाम नहीं है। गायें धूप में, भीषण गर्मी में, बरसात में खुले में बंधी रहती हैं। खाने के लिए सूखा चारा है तो जिम्मेदार हैं यहाँ दिखाई नहीं दे रहे। डॉक्टर कोई मौजूद नहीं था। अब फिलहाल सवाल ये उठता है, आखिर जो जिम्मेदार हैं उन पर संबंधित विभाग क्या कार्रवाई करता है। SEA NEWS के लिए मैं अमन शर्मा, आगरा।